हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिक पॉइंट में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपका दोस्त शावाज मलीख, दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आपको होम तेटर को रिपेर करने का स्टैप बाइ स्टैप तरीका बताऊंगा, इसमें मैं आपको आज हर कॉंपोनेंट की जान काता हो, को भी परेशानी हो, तो आप किस तरीके से अपना होम तेटर का स्टार्ट करतेंगे, कहां से चेक करेंगे, ऑर किस किस कंपोनेंट पर कितनी कितनी वोल्टेज आएगी और Multimeter से उसको कैसे चेक करेंगे ये सब चीजे दोस्तों आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले Home Theater में काम शुरू होता है Transformer के दुआरा Transformer हमारी 220 वोल्टेज को step-down करता है और Transformer के output में आप देख सकते हैं इसमें 3 वायर है दो हरी और एक पीली दोनों हरी वायर में 16 वोल्टेज है और जो बीच की पीली वायर है उसमें 0 वोल्टेज है वें हमारे speaker की sound को amplify करती है और जो left side में 220-3 IC लगी हुई है वें हमारे buffer की sound को amplify करती है इन IC को check करने के लिए friends मैंने पहले ही separate video बना रखी है अगर आप चाहें तो आप वे video देख सकते हैं लेकिन मैं आपको एक और नया तरीका इस video में आज बताऊंगा अगर आप चाहें तो उस तरीके से भी चेक करें जो मैं आज बताने वाला हूं या जो हमने पहले बताया आप उससे भी अपनी IC को check कर सकते हैं तो इस नए तरीके में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा तो यह देखिए जो हमारे ट्रांसफार्मर से जो मैंने पहले बताया था इसमें वोल्टेज आई है इसी तरह से आप सब IC को check करिए सब में वोल्टेज सेम ही आईगी अगर यह वोल्टेज में डिफ्रेंस बहुत ज़ादा या बहुत कम होगा तो भै IC खराब होगी अगर आपके पास कोई और हॉम्टेटर है जिसमें जब आपने चेक किया तो उसके ट्रांसफार्मर में आउटपुट में 16.5 की जना पंदर आया बीस वोल्टेज आई इसके बाद आप दोस्तों देखिए कि इसके अंदर दो IC 458 बीच में लगी हुई है इसमें जो राइट वाली IC है इसका काम बूफर की बैस को बढ़ाना होता है और जो लेप्ट में लगी होई होती है उसका काम स्पीकर की साउंड को बढ़ाना होता है तो अगर आपके होम सकता है आपकी यह IC भी खराब हो और मैं आपको दिखा देता हूं कि इसको चेक किस तरीके से किया जाए हमारे पास दो वोल्टेज है प्लस सोला और माइनस सोला जो मारे ट्रांसपार्मर से आई है वह दोनों वोल्टेज के अंदर जाएंगी कि दो पिनों में यह वोल्टे इसके बाद आप देखिए यह 16 वोल्टेज यहां से इन वायर के दुरू सीधा हमारे MP3 कार्ड पर जाएगी आप वीडियो में देख सकते हैं हमने आपको चेक करकर भी दिखाया है इसके बाद इस 16 वोल्टेज को आईसी 7805 8805 आईसी के दुवारा 5 वोल्ट में कर्वर्ट किया जाएगा क्योंकि हमारा MP3 USB कार्ड 5 वोल्ट की सप्लाई पर चलता है युएसबी कार्ड की चेकिंग आप आसानी से कर सकते हैं इसके लिए बस आपको यह देखना है कि ट्रांस्फार्मर से जो वोल्टेज आ रही है क्या आईसी के दुवारा उसे आसानी से 5 वोल्टेज में कनवर्ट किया जा रहा है या नहीं अगर ऐसा हो रहा है 5 आउट्पूट हो रही है और इंपूट में आईसी पर 16 वोल्ट जा रही है तो सही है आपका काड सही है इस वीडियो में ट्रांस्फॉर्मर से जो जिरो वोल्ट आउट्वूट में निगले है वे हमने अर्टिंग पॉइंट लिया हुआ है तो आपने देखा कि कितनी आसा कुछ को फॉलो करते जाना है और आपके सारे कॉंपोनेंट चेक हो जाएंगे और दोस्तों हमने कोशिच कि है कि हम इसके अंदर सभी तरीगी आईसी और सब कुछ बता दें आपको कि कोई भी प्रॉब्लम हो कोई भी समस्थिया हो आपको होम्टेटर में आप बड़े आसा कि लगी तो प्लीज शेयर करें लाइक करें और अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया और अगर आप हमारा चैनल से चुड़े रहना चाहते हैं तो प्लीज हमारा चैनल को सब्सक्राइब जरू करें